दोस्तों हमेशा की तरह employment news के साथ मैं आपके सामने फिर से हाजर हूँ डिसंबर में अभी जो भी vacancies बची हुई है जिनकी date बची हुई है उनके साथ मैं आपके सामने आज हाजर हूँ अगर आपने वीडियो क्लिक किया है तो पूरा वीडियो देख के जाईएगा सबसे पहल से अगर आपने टोल किलियर किया हुआ है आपकी एज 1843 साल के बीच में है तो आप महिला स्वास्त करता के लिए नेशनल हिंथ मिशन में अपलाई कर शकते हैं लाज्ट डेट है इसकी बारा दिसंबर 2022 किसी प्रकार की कोई application फिस आपको नहीं देनी है ठीक है सेली है 12,000 प पर जाकर के notification पढ़ दीजिएगा सैम से जो है यह के private है रिकुर्मेंट साइट है जो है जहां से जाकर के आपको सारा notification सारी जानकरी आपको यहां से मिल जाएगी तो जाकर के यहां से पहले आप notification देख लिएगा समझ में आए तो अपलाई करिएगा चली अगली पोश्ट क काम करना चाहते हैं ठीक है तो अच्छा मौका है नार्दन कोल फिड में खनन सरदार के लिए 374 पोश्ट खाली है सरवेयर के लिए 31 पोश्ट टोटल खाली है यह उगता दसुई पास माना गया है और इंजिनिंग में डिप्लोमाम आपसे मांगा गया है ठीक है दो अप्लिकाशन फीस 180 रुपए देना है और अधर के लिए कोई मतलब या सी एस टी ओ बीसी ठीक है इडेवलियर इनको किसी प्रकारी कोई फीस नहीं देनी है जनर्नल को 180 रुपए अप्लिकाशन फीस जमा करनी होगी ठीक है सेल्डी के अगर बात करें तो 31,860 रुपए पर परमन सिल्री है दोनों पोश्ट के लिए खनन सरदार के लिए और सरवेयर दोनों पोश्ट के लिए 31,860 रुपए परमन सिल्री है यंसी एल डाट इन पे जाकर किया पहले नोटिफिकेशन चेक कर लीजिए उसके बाद अपलाई करिएगा अगली पेकेंसी के अगर बात कर है तो टॉल्ब पास होना चाहिए आपको PCM से चाहे PCP से चाहे CS से मतलब फीस कमिश्टी मैस से चाहे फिस कमिश्टी बायो से चाहे कंप्यूटर साइन्स से आप टॉल्ब आपका किलियर होना चाहिए फार्म फीस के अगर बात करें तो साड़े 500 रुपए है मतलब 550 रुप मतलब अभी समय है इसी बीच में आपको अप्लिकेशन यहाँ पे डालना है एज की अगर बात करें तो 18 से 20 साल एज मांगी गई है जोई इंडियन नेवी डाट जोबी डाट इन पे जाकर कि पहले नोट्रिकेशन आप चेक कर लीजिए उसके बाद अपलाई करिएगा अग पास और टिपल सी सडिक्ट आप से मांगा गया है आपकी एज 21 से चालिस के बीच में होनी चाहिए और लाश्ट इट के अगर बात करें तो अभी समय है मतलब अब्लिकेशन प्रसेश्ट नहीं हुआ 19 दिसमबर से अप्लिकेशन प्रसेश्ट होगा 19 दिसमबर से लेकर के 8 जनूरी तक यह चलेगा आप्लिकेशन प्रसेश्ट ठीक है अप्लाई फीच के अगर बात करें तो 25 रुपए सभी के लिए है ठीक है सिली है 5200 से लेकर 28200 तक पर मन्त उसके लामा आपका ग्रिश्ट भी है पे स्केल 2000 है ठीक है यूपी टिपल सी ट्रिपल एस सी डाड़ य प्रसेशन चिक कर लीजी उसके बाद अपलाई करिएगा अगली पकेशिक अगर बात करें तो रेलवे में अपरेंटीस अगर आप करना चाहते हैं तो बढ़िया मौका है अलग लग डिविजन में पोश्ट खाली है ठीक है टोटल 2521 पोश्ट खाली है जबलपूर अगर बात करें सता दिसंबर 2022 है एज लिमीट है 15 से 24 साल की बीच योगिता के अगर बात करें तो तेंथ 12 और संबंधि ट्रेड में आपके पास आई टी आई या एंसी टी एंसी वीटी सर्ट होना चाहिए मेरिट के अधर्व सेलेक्शन होगा सेल्री है एट थाउजन टू 15,000 फीस के अगर बात करें तो जन्नल और ओवीसी के लिए 100 रुपीज है या सी एश्टी ओमिन के लिए कोई फीस नहीं देना है वेबसाइट का लिंक मने यहां पर दे दिया है ठीक है जा करके पहले आप नोटिफिकेशन चेक कर लिजी उसके बाद अपलाई करिएगा या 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 यह सी वीटी सब्रूकर आपके पास होना चाहिए समझेट ट्रेड में एज लिमीट है 18 से 3 साल और लाश्ट डेट है बारा दिसमबर 2022 सेलेक्शन प्रॉसिक्स के अगर बात करें तो मेरिट क्या अधवर सेलेक्शन होगा वेबसाइट है हिंदुस्तान कॉप डाट कॉम इंदुस्तान कॉपर डाट कॉम पे जाके पहले आप नोटिफिक्शन चेक कर लीजिएगा समझ में आए तो अपलाई करिएगा अगली विकेंसी है बिहार पुलिस की 689 कांस्टेबल की टोटल पोस्ट खाली है योगता टॉल पास मांगा गया है ठीक है जनरल के अगर बात करें चोदर दिजंबर 2022 है और अपलिकसं फीस के अगर बात करें तो जनरल ओवी सी डबली उसकी शेसोफचतर रुपए है सेलेक्शन प्रॉसेस के अगर बात करें रिटेंट टेश्ट होगा फिचकल टेश्ट होगा ठीक है उसके बाद आप जानते ही है जैसा कि मेटकल टेश्ट होगा ठीक है डिटेंड मेटकल इंटर्व्यू यह सारा सेलेक्शन प्रॉस्चन में होगा सेली करकर बात करें की सजार साथ सो से लेकर के तिरपन जार परमन सेली होगी ठीक है वेबसाइट है www.csbc.bih.nic.inp पर जाके पहले नोट्रिक्रिक्रेशन चेक कर लीजिए उसके बाद अपलाई करिएगा अगली वेकेंसी है यूपी ट्रिपल सी में जूनियर असिस्टेंड की टोटल बारासो बासट पोश्ट खाली है यहां पर जनरल के लिए पांसों पंद्रा है एड़वी उसके सो पची सो बीसी के लिए तीन सो ठावन है यसी के लि 2021 यूपी ट्रिपल सी के लिए पेट 2021 यह हुआ था वह आपका किलियर होना चाहिए वह सब्विट आपके पास होना चाहिए हिंदी टाइपिंग का ज्यान आपको होना चाहिए एज लिमीट है ठारत से 40 साल लाश जेट है 14 दिसंबर 2022 और अप्लिकेशन फीस है पचीत प्रिकेशन और इंटर्व्यू के बाद आपकी जॉइनिंग होगी यहां पर मैंने वेबसाइट का लिंग दे दिया है तो पहले जाकर कि आप जो है चेक कर लिजी उसके बाद अपलाई करिएगा अगली विकेंसी है सियाइसप की सियाइसप में टोटल 787 पद खाली है पु के लिए हाइट 155 cm महिलाओं के लिए 155 cm है एज लिमीट है 18-25 साल लाज जेट इसकी है 20 दिसंबर 2022 अपलेक्रिक्रिशन फीज के अगर बात करें जनरल ओविश्टी के लिए 100 रुपीज है या सीच्टी कोई फीज नहीं देनी है सेली है 21,700 से लेकर के 69,100 रुपे पर मंत ह अगर बात करें तो रिटेंट चेस्ट होगा डाकूमेंट वरिपकेशन इंटर्विव ठीक है मेडिकल इसके बाद आपका सेलेक्शन होगा यहाँ पर मैंने वैफसाइट का लिंक दे दिया है तो पहले जाकर कि आप नोटिफिक्रिक्रिक्रिक्रिक्रिशन चेक कर लीजिए ठीक है डिक है डिसमबर में जो भी हुष यहां पर खाली थी मैंने उनके बारे में आपको बताया जो भी डेटर भी बाकी थी जो है आज का वीडियो आपको कैसा लगा को इन बाक्स में जरूब बताईएगा ठीक है अगर कोई मिश्टेक हो कोई दिक्कत हो ऊसके लिए धन्यवाद